हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जो आपकी शेखावाटी यूनिवर्सिटी है उसके बीए पार्ट सेकंड का जो हिस्ट्री फर्स्ट का पेपर है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। इसमें मैं आपको एक साथ दो मॉडल पेपर बताने वाला हूँ और इन दो मॉडल पेपरों को आप अगर अच्छे से तैयार कर लेते हो तो आपके बहुत अच्छे नंबर बन सकते हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी में जो पीछे मॉडल पेपर आए हुए हैं, पीछे जो पेपर आए हुए हैं उन्हीं में से कुछ क्वेश्चन आपके आ जाते हैं। तो इसमें देखो आपका जो टोटल पेपर है वो डेढ़ घंटे का होगा और सौ नंबर का होगा। बस आपको फिफ्टी परसेंट करना है, मतलब यहाँ पे आपको जो निर्देश दिए हुए हैं उनको आप अच्छे से पढ़ लेना। देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि परीक्षार्थी को कुल पूर्णांक के पचास परसेंट अंकों के उत्तर ही देना है। मतलब यहाँ पे स्टार्टिंग का जो आपका क्वेश्चन है इसमें देखो आपके दस क्वेश्चन है तो दस में से आपको पाँच करने हैं। इसमें देखो पहला क्वेश्चन आपका जकात क्या है, दीवान बंदगान क्या था, जाफर जफरनामा इसके बारे में आपको लिखना है, तनब क्या था, खानवा के युद्ध के कोई दो परिणाम लिखिए, उलमा कौन थे, स्टोरियो डी मोगोर का लेखक कौन था, उस युद्ध की उस्मानी पद्धति, साहब ए खबर और सदाशिव राव भाऊ। तो ये आपके छोटे क्वेश्चन थे, इनमें से आपको पांच करने हैं। यहाँ पे देखो आपके जो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन है तो इनमें भी आपके टोटल ये दस क्वेश्चन है, दस में से आपको पाँच करना है। यहाँ पे देखो आपका बैरम खां की क्या भूमिका थी, अब्दुल कादिर बनाई बदायूनी कौन था, दिल्ली सल्तनत के राजवंशों के नाम बताइए, तुर्कान ए चिहलगानी के बारे में आप क्या जानते हैं, अष्ट प्रधान क्या थी, नूरजहाँ जुंटा से आप क्या समझते हैं, गुरु नानक की शिक्षाओं पर एक संक्षिप्त लिखिए लेख लिखिए, मराठा संघ के बारे में लिखना है, महमूद गवा कौन था और जिहाद से आप क्या समझते हो। तो ये आपके छोटे क्वेश्चन थे। इसके बाद देखो आपके ये बड़े क्वेश्चन है डिस्क्रिप्टिव वाले। इसमें देखो मैं आपको बता दूं कि तीन से लेकर आठ तक के जो क्वेश्चन है ना ये आपको एक साथ आने वाले हैं और इनमें से आपको सिर्फ तीन क्वेश्चन करने हैं, मतलब छः में से आपको तीन क्वेश्चन करने हैं। तो इनमें देखो आपका जो पहला क्वेश्चन है, इल्तुतमिश ने साम्राज्य को निर्बल और असंगठित पाया, परंतु उसने इसको शक्तिशाली और संगठित छोड़ा। इस कथन की व्याख्या करनी है। इसमें अलाउद्दीन खिलजी की दक्षिण नीति के आलोचनात्मक विवेचन कीजिए, यह कहाँ तक सफल रही। मैं आपको बता दूं वापस से छः में से तीन करने हैं, कोई से भी तीन कर देना। यहाँ से ये नहीं कि आपको तीन और चार में से एक करना अनिवार्य है, कोई से भी तीन कर सकते हो, है ना। दूसरा क्वेश्चन आपका चौथा क्वेश्चन है, इसमें देखो अलाउद्दीन खिलजी की दक्षिण नीति की नीति की आलोचनात्मक विवेचन कीजिए, यहाँ कहाँ तक यह कहाँ तक सफल रही। उसके बाद देखो पांचवा क्वेश्चन, शेरशाह एक कुशल प्रशासक था, टिप्पणी कीजिए। उसके बाद देखो अकबर की धार्मिक नीति का मूल्यांकन कीजिए, इसके क्या परिणाम हुए। उसके बाद मुगलों की केंद्रीय शासन व्यवस्था पर एक निबंध लिखिए। और उसके बाद देखो नीचे आठवां क्वेश्चन आपका संक्षिप्त लेख लिखिए, किस पे, एक तो मध्यकाल के प्रमुख उद्योग है और शिवाजी, इन दोनों पे आपको एक संक्षिप्त लेख लिखना है। अब आगे जो आपका जो सेकंड पेपर मैं बता रहा हूँ, दो पेपर एक साथ लेके आया हूँ मैं, इनमें बस लगभग आपके क्वेश्चन आपके पड़ जाएंगे, तो इनको आप अच्छे से तैयार कर लेना। इसमें देखो जो बातें पहले हो गई वो फिफ्टी परसेंट वाली वो तो सारी हो गई। इसमें देखो आपके जो पहला क्वेश्चन है इसमें आपके दस क्वेश्चन है, वही बात है। इसमें कौन कौन सा, एक तो निजामुद्दीन औलिया है, दीवाने कोई है, याकूत है, तुजुके बाबरी है, बैरम खां है, आगरा की स्थापना किसने की थी, जहांगीर कालीन दो प्रमुख चित्रकारों के नाम लिखिए, तालीकोटा का युद्ध है उसके बारे में लिखना है, मजहर की घोषणा और दस साल बंदोबस्त। तो ये आपके दस क्वेश्चन है, दस में से आपको पाँच करने हैं। इसमें देखो आगे सेकंड क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध, अलाउद्दीन खिलजी का बाजार नियंत्रण व्यवस्था, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा राजधानी परिवर्तन, दीवाने कोई क्या था, नवरोज का त्यौहार, पानीपत का प्रथम युद्ध, दीवा दीन इलाही पर संक्षिप्त टिप्पणी, मेवाड़ मुगल संधि, मलिक अकबर कौन था, पुरंदर की संधि। और उसके बाद देखो आपके जो बड़े क्वेश्चन है, ये इन छह क्वेश्चनों में से आपको तीन करने हैं। इसमें देखो तीसरा जो क्वेश्चन आपका मोहम्मद बिन तुगलक विरोधाभासों का मिश्रण था, विवेचना कीजिए। राजपूत तुर्क संघर्ष पर एक लेख लिखिए। शाहजहाँ काल का शाहजहाँ का काल स्वर्ण युग था, विवेचना कीजिए। औरंगजेब की दक्षिण नीति का मूल्यांकन कीजिए। मुगलकालीन प्रशासनिक व्यवस्था का वर्णन कीजिए और भक्ति आंदोलन पर एक निबंध लिखिए। तो इस तरह का ये आपका पेपर आने वाला है। इसमें मैंने दो पेपर साथ में लिए हैं और इसके बाद जो आपकी एग्जाम होने वाली है सारे पेपर मैं आपके लिए डालता रहूँगा और इनको आप अच्छे से तैयार कर लेना। इसका जो सेकेंड पेपर है वो भी मैं जल्द अपलोड करने वाला हूँ। तो एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।